नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे चंदन के पौधों की देखरेख कैसे करनी है, उनमें कौन सी बीमारी आती है। देखिए, ये हमारे चंदन का पौधे में तना छेदक कीड़े लग गए हैं। तो इनका इलाज यही है कि आप किसी तेज धार के हथियार से वहाँ का सारा कचरा हटा दीजिए, वहाँ का छिलका हटा दीजिए, जहाँ भी कीड़ा हो आप ढूंढ लीजिए। देखिए, ये तना छेदक कीड़ा बहुत खतरनाक होता है। ये छिलके के अंदर ही अंदर पौधे को खा जाता है, जिस कारण से पौधे सूख जाते हैं। तो चंदन में यह कीड़े का भी अटैक होता है, इसकी देखरेख करना आवश्यक है। बहुत ही साधारण इलाज है। आप लोग ध्यान से जाके पौधों में देखिए, अगर जहाँ पे कीड़े लगे हों तो वहाँ पे उसका मल हटा दीजिए। क्या होता है, चंदन का पौधा में जो एक कीड़ा होता है तना छेदक, ये अंदर ही अंदर पौधे को खाता जाता है, वहाँ से मल जो त्याग करता है उसी मल के कारण से पौधे में सड़न आ जाती है, जिस कारण से चंदन के पौधे अधिकांश सूख जाते हैं। तो इसका इलाज आज हम करके आप लोगों को प्रैक्टिकल दिखा रहे हैं। एक हमारा ये पौधा सात से आठ साल का हो चुका है, इस पर तना छेदक कीड़े लगे हुए हैं। जिन भाई बंधु लोगों ने हमारा channel KK chandan nursery subscribe नहीं किया है, आप लोग सब्सक्राइब करिए। हमारे चैनल पे आपको चंदन संबंधित वीडियो मिलते रहेंगे। हमारी कोशिश है कि आप लोग chandan ki kheti से बहुत सारा पैसा कमाएं। फिर वहाँ का कचरा हटाने के बाद मिट्टी का तेल ले लीजिए, डीजल ले लीजिए कि कोई कीटनाशक ले लीजिए, उससे सबसे कारगर मिट्टी का तेल ही होता है, केरोसिन ऑयल जिसको बोलते हैं। वहाँ पे सभी जगह केरोसिन ऑयल डाल देंगे, जहाँ भी कीड़े होंगे। मान लीजिए कहीं होल बना हुआ है तो होल में भी डाल दीजिए, जिससे कीड़े मर जाएंगे। देखिए जैसा कि हम कर रहे हैं, बहुत ही आसान है। देखिए सब जगह हम डाल देते हैं। केरोसिन ऑयल है ये, सिरिंज की सहायता से डाल रहे हैं। आप लोग हमारे वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा, हम कंप्लीट जानकारी देंगे। हमारे चैनल में आपको चंदन संबंधित जानकारी मिलती रहेगी, तो आप लोग हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकॉन को ऑन करिए ताकि हम कोई भी वीडियो डालें सबसे पहले आपको वीडियो प्राप्त हो।
हम रेवा मध्य प्रदेश से हैं। हमारे यहाँ चंदन के कई पौधे लगे हुए हैं, जिसमें से केवल एक ही पौधे पे तना छेदक कीड़ा लगा है, बाकी हमारे पौधों की अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है। इसका भी हम इलाज कर रहे हैं। सौ परसेंट एक कारगर इलाज है, देसी इलाज है। आप लोग बिना खर्च के यह इलाज कर सकते हैं, अपने चंदन के पौधों की सुरक्षा कर सकते हैं। यह पौधा हमारा करीब आठ से दस साल का हो चुका है, इस पे खुशबू आने लगी है। देखिए, फिर वहाँ पे अपने को मिट्टी, खेत की मिट्टी ऊपर से ढक दें। अगर बोर्डो पेस्ट बना हुआ है तो बोर्डो पेस्ट लगा सकते हैं, वो ज़्यादा अच्छा है। अगर कुछ नहीं खर्च करना है तो आप देसी मिट्टी या कि गाय का गोबर कुछ भी वहाँ पे घाव पे जहाँ पे तना छेदक कीड़े का अटैक हुआ है वहाँ पे मिट्टी का तेल डालने के बाद ढक देंगे, ताकि मिट्टी के तेल की खुशबू अंदर बनी रहे, जिससे कीड़े कहीं भी होंगे अगर होल बना के तो कीड़े समाप्त हो जाएंगे। देखिए, बहुत ही आसान है इसका इलाज करना। देखिए, यह कीड़ा जिस भी पौधे में लग जाएगा, अगर आप लोग ध्यान नहीं देंगे तो यह पौधा सूख ही जाता है, चंदन का पौधा। तो पहले ही ध्यान देना चाहिए। chandan ki kheti अगर आप लोग कर रहे हैं तो अपने बाग की देख रेख करते रहिए। देख रेख करना आवश्यक है। चंदन के पौधों में कई बीमारियों का अटैक होता है, पर आप लोग अगर ध्यान देते रहेंगे पौधे में तो सभी बीमारी से निजात पा सकते हैं। देसी तरीका बस वही करना है, मिट्टी का तेल डाल के मिट्टी से ढक देते हैं। इसका हमारा सक्सेसफुल रिजल्ट हुआ है। देखिए, पौधा हमारा ये सूखने लगा था, अगर हम ध्यान न देते तो ये दो चार महीने के अंदर यह पौधा सूख ही जाता। देखिए, बहुत सारे लगे हैं, देख लीजिए यहाँ पे सारा इसका मटेरियल खा गए हैं। बहुत ही खतरनाक होते हैं यह कीड़े। आप लोग chandan ki kheti एक एकड़ में करीब ढाई सौ के लगभग पौधे लगा सकते हैं। पंद्रह बाई पंद्रह फीट पे अगर लगाते हैं तो ढाई सौ पौधे चंदन के लगेंगे।
अगर आप खेत नहीं फंसाना चाहते हैं तो आप खेतों के बीच में जो मेड़ होती है वहाँ पे चंदन के पौधे लगा सकते हैं। कई किसानों ने मेड़ों पे लगाया हुआ है। ये हमारा तो खेत के बीच में ही लगा है, हमारा खेत भी नहीं फंसा है, खेती भी हो रही है और चंदन का पौधा भी लगा है। चंदन का पौधा कैसे उगाया जाता है, हमारे कई वीडियो हैं, प्लेलिस्ट आप देखेंगे chandan ki kheti तो वहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएंगे। वीडियो देख करके आप चंदन का पौधा उगा सकते हैं, बहुत ही आसान है। बीज अगर आप लोग चाहेंगे तो हम बीज भी उपलब्ध करा देंगे, बाई पोस्ट घर बैठे आपको बीज डिलीवर करा देंगे हम। तो chandan ki kheti करिए, chandan ki kheti से आप लोग करोड़ों रुपए कमाइए। बाकी आप लोगों के ऊपर निर्भर है, अगर करोड़ों रुपए कमाना चाहते हैं तो chandan ki kheti ही आसान तरीका है, एक नंबर की खेती है। किसानी से आप करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। <coughs> देखिए कुछ पौधे हमारे उगे हुए हैं, अपने आप उगाए हैं। यह पौधे का बीज हमारा उगने लगा है। देखिए यहाँ पे कुछ गेहूं खेती लगी हुई है। देखिए हमारे यहाँ पे सभी जगह मेड़ों में चंदन के पौधे लगे हुए हैं। खेतों के बीच में हमने चंदन के पौधे लगाया हुआ है। करीब साठ से सत्तर पौधे हमारे चंदन के हैं। अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है, खेती भी हो रही है, खेतों का भी नुकसान नहीं हो रहा। तो chandan ki kheti आप मेड़ में भी कर सकते हैं। सफ़ेद चंदन का एक पौधा अगर तैयार हो जाए तो एक लाख से दो से लाख, पाँच लाख, आठ लाख तक में बिकता है। देखिए ये पौधा हमारा भी बाग में ही लगा है, इस पर भी कोई बीमारी नहीं आई है। यह पौधा हमारा चार साल का है, ये भी अच्छा खासा ग्रोथ कर रहा है। यहाँ पे अमरूद का पौधा भी लगा हुआ है और बगल में आम का पौधा लगा है होस्ट के रूप में। तो अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है। ये एक छोटा पौधा है, अभी दो साल का पौधा है, यह भी अच्छी खासी ग्रोथ कर रहा है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों को थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा हो शेयर करिएगा। जय हिंद दोस्तों।